आज हम बात करने वाले हैं COMMODITY MARKET के बारे में और उसके अंदर कौन से एक्सचेंजेस हैं इंडिया में उनके बारे में भी जानेंगे, प्लस COMMODITY MARKET में TRADING कैसे होती है वो भी हम आज देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे evolution of COMMODITY MARKET in India. तो ये जो COMMODITY MARKET है उसके अंदर हमको पता है कमोडिटीज़ कौन सी होती है। बेसिकली एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ होती है, नहीं तो फिर नॉन एग्रीकल्चर होती है, जैसे कि मेटल्स एंड क्रूड ऑयल। तो इंडिया में वो जो शुरू हुआ था वो हुआ था 1875 में। सबसे पहले कॉटन के TRADING के लिए बना था बॉम्बे कॉटन ट्रेड एसोसिएशन, ठीक है। और उसका जो फॉर्मल एक्सचेंज जो बना वो एक्चुअली बना 1893 में, बॉम्बे कॉटन एक्सचेंज लिमिटेड, ठीक है। तो सबसे पहले जो TRADING के लिए शुरुआत हुई वो कॉटन से हुई, ठीक है। उसके बाद 1900 में गुजरात में बना था गुजराती व्यापारी मंडली, that was for trading in oil seeds, ठीक है। देन वीट की TRADING के लिए 1913 में बना chamber of commerce at Hapur. Actually ये जो वीट है इसका TRADING 1913 से पहले भी चलता था यूपी के पार्ट्स में, कुछ पार्ट्स में, बट जो फॉर्मली जो TRADING शुरू हुआ वो 1913 में हुआ एट चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ठीक है। देन 1919 में शुरू हुआ Calcutta Hussain exchange limited for raw jute and jute products. आपको पता ही होगा कि कलकत्ता के अंदर सबसे ज़्यादा इंडिया में जूट प्रोड्यूस होता है, तो उसके TRADING के लिए ये शुरू हुआ 1919 में। बट वो इतना आ, बोल सकते हैं ऑर्गेनाइज नहीं था। उसका जो एकदम ऑर्गेनाइज फॉर्म जो लाया गया वो East India jute association limited में लाया गया, दैट वाज इन 1927, ठीक है। और ये जो दोनों थे Calcutta Hussain and East India jute association, वो 1945 में मर्ज हो गए और उन्होंने बनाया East India jute and Hussain limited, ठीक है। तो ये आज़ादी तक की जो हमारी जर्नी थी उसमें आप देख सकते हो कि मोस्टली जो भी TRADING हो रहा था वो एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ में ही हो रहा था। तो ऐसा बोल सकते हैं कि इंडिया के अंदर जो COMMODITY MARKET है उसकी शुरुआत एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ से हुई, ठीक है। अराउंड ये टाइम पे, अराउंड नाइनटीन ट्वेंटीज़ के टाइम पे मुंबई में शुरू हो चुका हो चुका था ये अपना गोल्ड का TRADING. बट ये जो प्रेशियस मेटल्स है, गोल्ड, सिल्वर और बाकी के जो मेटल्स है प्लस जो क्रूड ऑयल है, वो काफ़ी लेट एंटर हुए मार्केट में। इनिशियली तो इंडिया Indian मार्केट में ज़्यादातर ये एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ ही थी, ठीक है। तो अब बात करते हैं उसके रेगुलेशन की। सबसे पहले आज़ादी के बाद आ, बना था फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशंस एक्ट। यहाँ पे ये वन नाइन नहीं है, ये है 1952, यहाँ पे फाइव टू नहीं दिख रहा है। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट 1952 में बना था, जिसके अंदर आ, एक कमीशन की बात की गई थी ये पूरे COMMODITY MARKET को कंट्रोल करने के लिए। तो उसके बाद ये फॉरवर्ड मार्केट कमीशन इंट्रोड्यूस हुआ 1953 में। तो इंडिया में आज़ादी के बाद COMMODITY MARKET को रेगुलेट कौन करता था? फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, एफएमसी, ठीक है। तो ये एफएमसी के अंडर आता था हमारा COMMODITY MARKET और सारे कमोडिटी के एक्सचेंजेस। और उस टाइम मेजर जो कमोडिटीज़ थी वो एग्रीकल्चर थी, इसलिए इसको रखा गया था मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंडर, ठीक है। बट अभी 2015 में ही ये जो फॉरवर्ड मार्केट कमीशन है वो मर्ज कर दिया गया था सेबी के साथ, ठीक है। तो अगर ये COMMODITY MARKET का रेगुलेटर जो है वो सेबी के साथ मर्ज हो गया, तो अब ये जो पूरा मार्केट है सेबी के कंट्रोल में आ गया है, ठीक है। और अगर वो सेबी के कंट्रोल में है तो फिर ये मिनिस्ट्री भी कंज्यूमर अफेयर नहीं रहेगी, ये कौन सी होगी? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है। तो फिलहाल में स्ट्रक्चर को ऐसा ऐसा है कि ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, नीचे सेबी है, फिर उसके नीचे एक्सचेंजेस है। एक्सचेंजेस में दो टाइप के हैं, नेशनल एंड रीजनल एक्सचेंज। ये इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। नेशनल एक्सचेंज में भी दो ही इंपॉर्टेंट एक्सचेंजेस है, वो है एमसीएक्स और दूसरा है एनसीडीईएक्स, जो कि हम आगे देखेंगे, ठीक है। नाउ ये मैंने एमसीएक्स की वेबसाइट पे से ही स्क्रीनशॉट लिया है। इतने जो कमोडिटीज़ हैं इसमें वो ट्रेडिंग अलाउ करता है MCX. Bullion generally word use किया जाता है जो प्रेशियस मेटल्स हैं उनके लिए, गोल्ड एंड सिल्वर। फिर जो बाकी के जो मेटल्स हैं उनके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है बेस मेटल्स। देन एनर्जी के अंदर जनरली दो ही प्रोडक्ट्स होते हैं, एक तो होता है क्रूड ऑयल, दूसरा नेचुरल गैस, और ये जो है बाकी की एग्री कमोडिटीज़ है। अब जहाँ तक एमसीएक्स की बात है तो एमसीएक्स के ऊपर एग्रीकल्चर कमोडिटी इतना फेमस नहीं है जितना ये बाकी की चीज़ें फेमस है, ठीक है। क्योंकि इंडिया में एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ के लिए अलग से ही एक स्टॉक एक्सचेंज है, वो है एनसीडीईएक्स। तो एनसीडीईएक्स के वेबसाइट पे से मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया है जिसमें आप देख सकते हो कि सारी जो कमोडिटीज़ हैं वो एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ ही हैं। एनसीडीईएक्स पे सिर्फ दो कमोडिटीज़ हैं जो कि नॉन एग्रीकल्चर हैं, वो है कॉपर और गोल्ड हेज, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, आप पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नाउ COMMODITIES MARKET में जैसे कि नॉर्मल EUQITY MARKET में जो स्ट्रक्चर होता है वैसा ही है। कुछ प्रोडक्ट्स होंगे जो ओवर द काउंटर होंगे और कुछ जो होंगे वो एक्सचेंज ट्रेडेड होंगे। तो हम ये ऑलरेडी देख चुके हैं कि ओवर द काउंटर में कौन सा कॉन्ट्रैक्ट आता है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट आता है। और एक्सचेंज ट्रेडेड में दो चीज़ें आएंगी, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन। तो अगर आपने मेरा ये डेरिवेटिव्स का वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने ये तीनों समझाए हैं, तो पहले आप वो देख सकते हैं। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या था कि दो पार्टी प्राइवेटली मिलती है और एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है, और इसका फ़ायदा ये है कि ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आप अपने मन मुताबिक सारे कंडीशंस रखते हो, रख सकते हो, ठीक है। पर ये जो एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं स्टैंडर्डाइज होते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है कोई कॉन्ट्रैक्ट तो ले सकते हो, आप अपने मन मुताबिक किसी कॉन्ट्रैक्ट को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और एक्सचेंज ट्रेडेड में भी इंडिया में जनरली फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट ही थे, ये ऑप्शन जो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अभी रिसेंटली ही एक दो साल पहले सेबी ने उस पर काम किया है और उसको अप्रूवल दिया है, ठीक है। बाकी उसके पहले इंडिया में जनरली फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट ही चलते थे। सो, अब ये COMMODITY MARKET की कुछ खास बातें हम देखते हैं। इसका जो टाइमिंग होता है वो सुबह दस बजे से लेके रात के साढ़े ग्यारह बारह बजे तक होता है। तो अपना जो नॉर्मल EUQITY MARKET है नाइन फिफ्टीन टू थ्री थर्टी, उससे काफ़ी लंबा टाइम होता है COMMODITIES MARKET में, ठीक है। देन एक्चुअल डिलीवरी जो होती है वो काफ़ी कम होती है। एक्चुअल डिलीवरी का मतलब क्या है, इसके अंदर हम कमोडिटीज़ में कमोडिटी में देखते हैं जैसे गेहूँ है, तो गेहूँ का कोई अगर कॉन्ट्रैक्ट खरीदता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको गेहूँ खरीदने हैं, उसको सिर्फ वो प्राइस डिफरेंस से प्रॉफिट कमाना है, ठीक है। तो एक्चुअल डिलीवरी अगर देखा जाए तो हार्डली वन और टू परसेंट होती है, और वो भी ज़्यादातर कौन से कॉन्ट्रैक्ट में होती है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में। आपको शायद पता होगा मैंने डेरिवेटिव वाले लेक्चर में फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एक फार्मर का एग्जांपल दिया था जिसने व्हीट में ट्रेडिंग की थी, ठीक है। तो actual trading generally forward contract में होती है, और अगर ओवरऑल मार्केट की बात की जाए तो मोस्टली जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो कैश में ही सेटल होते हैं, डिलीवरी में बहुत कम सेटल होते हैं। And this is volatile than EUQITY MARKET, मतलब EUQITY MARKET के अंदर जो प्राइस फ्लक्चुएशंस होते हैं उससे इसमें काफ़ी ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी जीवन ज़रूरी चीज़ों का ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। और उसमें भी स्पेशली ये जो गोल्ड और क्रूड ऑयल है ये लोगों का काफ़ी फेवरेट चीज़ है, ठीक है। तो इसके अंदर वॉलेटिलिटी थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, मार्केट तुरंत रिएक्ट करता है किसी भी न्यूज़ के ऊपर, ठीक है। देन फाइनली इंडिया में दो मेजर एक्सचेंजेस हैं, M C X and N C D X, जो मैं आगे बता चुका हूँ। नाउ एम सी एक्स की बात करते हैं। फुल फॉर्म है multi commodity exchange of India limited. ये एस्टेब्लिश हुआ था दो हज़ार तीन में मुंबई में, और इंडिया का लार्जेस्ट कमोडिटी एक्सचेंज है ये। और मेजर प्रोडक्ट्स मैंने ऑलरेडी बताए हैं, bullion, base metal, energy. Agri products में इतना नहीं होता है जितना इन प्रोडक्ट्स में होता है। एंड इंडिया का ये फर्स्ट एक्सचेंज है जिसने ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट शुरू किए थे कमोडिटी में। देन इसके पास एक खुद का क्लियरिंग कॉरपोरेशन है, M C X clearing corporation limited. जैसे हमने एक आगे के लेक्चर में, सिक्योरिटीज़ कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट जो था उसका सेकंड पार्ट में हमने देखा था कि जनरली एक्सचेंज के अंदर ही दो हाउस होते हैं, recording house and clearing house, जो कि क्लियरिंग एंड सेटलमेंट करता है। पर अगर ये काम अगर बहुत ज़्यादा लगता है एक्सचेंज को तो ये काम, अ, वो आउटसोर्स भी कर सकता है, ठीक है। तो हमने देखा था बीएसई ने ऐसा कुछ नहीं किया है, उसका क्लियरिंग हाउस बीएसई के अंदर ही है, पर एनएसई ने अपना क्लियरिंग हाउस का काम किसी अपनी सब्सिडियरी को दिया था, ठीक है। तो इसने भी ऐसा ही किया है कि, अ, रिकॉर्डिंग खुद करेगा एमसीएक्स, पर उ-, उसका जो क्लियरिंग होगा उसके लिए उसने अलग से एक इंस्टीट्यूट बनाया है एमसीएक्स सीसीएल, ठीक है। एंड फाइनल है, इन्होंने सेटलमेंट गारंटी फंड बनाया हुआ है। अब ये क्यों होता है, हमने आगे के जो Lectures है उसमें बात की हुई थी कि अगर इन्वेस्टर को कोई भी प्रॉब्लम होती है, मतलब उनके गलत तरीके से पैसे कट जाते हैं किसी भी वजह से, किसी की भी मिस्टेक से, तो उनको तुरंत पैसे देने का काम कौन करता है, स्टॉक एक्सचेंज करता है, ठीक है। फिर वो इन्वेस्टिगेट करके जिसकी इन्वेस्टिगेट करके जिसकी गलती होगी उसके उससे पैसे लेगा, पर इनिशियली तो तुरंत पैसे देने का काम स्टॉक एक्सचेंज करता है। तो इस काम के लिए इन्होंने ऑलरेडी एक फंड बनाया हुआ है, सेटलमेंट गारंटी फंड, ठीक है। देन इनका अलायंस है चार इंटरनेशनल एक्सचेंजेस के साथ, C M E group, London metal exchange, Dalian commodity exchange and Taiwan futures exchange. Now इन्होंने एक इंडेक्स डेवलप किया है थॉमसन रॉयटर्स के साथ मिलके और उसका नाम है आईकॉम डेक्स। अब ये इंडेक्स क्या होते हैं, जैसे कि इन्होंने आईकॉम डेक्स बनाया है, वैसे बीएसई ने बनाया हुआ है सेंसेक्स और निफ्ट एनएसई का होता है निफ्टी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये इंडेक्स बताते क्या हैं, ये इंडेक्स मार्केट का मूड बताते हैं जिसके ऊपर ये इंडेक्स बने हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल सेंसेक्स जो है वो एक नंबर है, ठीक है। वो नंबर अगर ऊपर जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि मार्केट का मूड अच्छा है, ठीक है। मार्केट हमारा पूरा ओवरऑल ऊपर जा रहा है, उससे ये इंडिकेट होता है, ठीक है। वैसी तरीके से निफ्टी भी अगर ऊपर नीचे जाता है तो उससे पता चलता है कि मार्केट ओवरऑल किस कैसे दिशा में बढ़ रहा है, मार्केट का मूड कैसा है, अच्छा है कि ख़राब है, मार्केट में तेज़ी है या मंदी है, वो ये इंडेक्सेस देख के पता चलता है, ठीक है। तो कमोडिटी के लिए इन लोगों ने जो इंडेक्स बनाया है वो है आईकॉम डेक्स। तो आईकॉम डेक्स बेस मेटल का मतलब क्या है कि इंडिया में जो भी बेस मेटल का मार्केट है वो किस दिशा में मूव कर रहा है, मतलब ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, वो अगर देखना हो तो सारे बेस मेटल को देखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ ये इंडेक्स देख लो तो भी आपको ओवरऑल आइडिया आ जाएगा, ठीक है। तो ये मतलब होता है इंडेक्स का। उसी तरीके से बुलियन के लिए, गोल्ड के लिए, कॉपर के लिए, क्रूड ऑयल के लिए, इनके लिए भी ये आईकॉम डेक्स इंडेक्स बनाया हुआ है एमसीएक्स ने, ठीक है। आ, उसके अलावा एमसीएक्स के जो अदर इंडेक्स है वो है MCX agri, MCX energy, MCX metal. ये पर्टिकुलर फील्ड में मार्केट कैसा चल रहा है वो इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब हमने एक देखा मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज, उसके अलावा एक और फेमस है एनसीडीएक्स, ठीक है, तो वो हम देखेंगे, पर ये वाले एक्सचेंजेस हम नहीं देखेंगे। बाकी के जो है वो है नेशनल मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज और दूसरा है इंडियन कमोडिटी एक्सचेंज, ठीक है। तो अब हम देखते हैं एनसीडीएक्स। एनसीडीएक्स का फुल फॉर्म है national commodity and derivatives exchange limited. ये 2003 में एस्टैब्लिश हुआ था मुंबई के अंदर।
और ये जाना जाता है मोस्टली एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के लिए। मैंने जैसे कि आगे बोला, इसके पास ओनली फ़िलहाल दो नॉन एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ है, कॉपर एंड गोल्ड हेज, ठीक है। और इसके जो शेयर होल्डर्स हैं वो मेजर शेयर होल्डर्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं, एल आई सी है, NABARD, N S C, Canara, P N B, CRISIL, ये सारे। तो ये जो फेमस फेमस है वो मैंने लिखे हैं। अगर आपको पूरे शेयर होल्डर्स देखने हैं, इसके अलावा भी काफ़ी हैं, तो आपके इसके वेबसाइट पे जाके अबाउट अस में जाके देख सकते हैं बाकी के शेयर होल्डर कौन से हैं, ठीक है। और ये जो एन सी डी एक्स है उसने डेजिग्नेट किए हैं बारह बैंक्स को एज अ क्लियरिंग बैंक्स, ठीक है। तो ये क्या काम करती है, क्लियरिंग सर्विसेज का काम करती है। तो अगर आपको इसके अंदर ट्रेड करना है तो आपका अकाउंट ये बारह बैंक में से किसी एक के पास होना चाहिए। तो ये है वो बारह बैंक्स। ये भी मैंने उनके वेबसाइट पे से ही लिया है, ये उनके वेबसाइट का ही स्क्रीनशॉट है। तो आप ये पॉज करके देख सकते हैं कौन-कौन से बैंक्स हैं, ठीक है। नाउ अब बात करते हैं ये टर्मिनोलॉजीज और TRADING कैसे होता है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कोटेशन यानी कि बेस वैल्यू क्या होता है। जनरली जो कमोडिटी होती है उसके जो नंबर ऑफ़ यूनिट्स होते हैं उसको हम बोलते हैं कोटेशन या बेस वैल्यू, और वो डिनोट की जाती है जनरली किलोग्राम्स में या ग्राम्स में, या तो क्रूड ऑयल है तो बैरल में। तो ये जितने भी नंबर ऑफ़ यूनिट्स होंगे उसको हम बोलेंगे कोटेशन या, या तो बेस वैल्यू। फिर दूसरी चीज़ है लॉट साइज़, मतलब अगर आपको कोई कमोडिटी में ट्रेड करना है तो मिनिमम नंबर ऑफ़ यूनिट कितने खरीदने पड़ेंगे, ये ऊपर के जो नंबर ऑफ़ यूनिट है वो कम से कम कितने खरीदने पड़ेंगे या तो बेचने पड़ेंगे, ठीक है। देन ये दोनों का अगर आप मल्टीप्लिकेशन कर देते हो, बेस वैल्यू यानी कोटेशन या तो सॉरी इनटू लॉट साइज, तो फिर आपको मिलेगा ट्रेडिंग यूनिट, ठीक है। अब ये क्या है ये हम एक एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल जो गोल्ड है एम सी एक्स पे, उसके लिए इस तरीके से उन्होंने अरेंजमेंट किया है कि गोल्ड का एक यूनिट जो होगा, जो कि हमने ऊपर बोला बेस वैल्यू, वो कितना होगा, दस ग्राम का होगा, ठीक है। और अगर आपको ख़रीदना है गोल्ड तो वो आपको आ, ऐसे एक यूनिट वैसे सौ यूनिट खरीद, खरीद, खरीदने पड़ेंगे, ठीक है। तो आपका लॉट साइज़ कितना हो गया, हंड्रेड यूनिट्स। तो अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करें टेन ग्राम्स और वैसे हंड्रेड यूनिट्स, तो टोटल कितने हो जाएंगे, थाउजेंड ग्राम्स। तो आपका ट्रेडिंग यूनिट बोला जाएगा वन किलोग्राम्स। अब ये ट्रेडिंग यूनिट नाम इसलिए दिया गया है कि अगर आपको ट्रेड करना है, खरीदना है या बेचना है, तो मिनिमम क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए ट्रेडिंग यूनिट जितनी, ठीक है। So if you want to trade in gold you have to buy at least one trading unit.
नाउ क्वेश्चन ये होता है कि भाई ट्रेडिंग यूनिट कितना बड़ा है गोल्ड का, वन किलोग्राम, इसका प्राइस अगर एक ग्राम का अराउंड तैंतीस सौ रुपये है तो एक किलोग्राम मतलब कितना ज़्यादा, तैंतीस लाख जितना प्राइस हो गया, ठीक है। तो इतना कौन ट्रेड करेगा, पर एक्चुअली आपको उतना पे नहीं करना होता, ठीक है। पूरे एक किलोग्राम के लिए जितना रुपया लगता है उतना आपको नहीं पे करना होता। और ये जो पूरा ट्रेडिंग चलता है वो किस पे चलता है, मार्जिन पे चलता है, ठीक है। तो अभी मार्जिन क्या होता है वो पहले देखते हैं। Margin is the amount of money an investor has to maintain with its broker, ठीक है। जब भी आप ये फॉर एग्जांपल आपको ये इच्छा है एक के एक के जी वाला जो गोल्ड है वो कॉन्ट्रैक्ट खरीदने की, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट, तो आपको एक के जी गोल्ड के रुपये नहीं जमा करने हैं, उसके लिए एक छोटा सा मार्जिन होगा, वो आपको ब्रोकर के साथ, ब्रोकर जो बोलेगा आपको कि भाई आपको इतना परसेंट मार्जिन मेंटेन करना है तो उतना आपको मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। COMMODITIES MARKET के लिए ये वेरी करता है अराउंड फाइव टू टेन परसेंट, ठीक है। इससे कम या ज़्यादा भी हो सकता है पर इसके आसपास होता है, ठीक है। वो ब्रोकर के ऊपर होता है, वो आपको कितना मार्जिन रखने को बोलता है, ठीक है। तो एक्चुअल वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो है, जो कि मैंने अभी बोला सपोज तैंतीस लाख रुपए है एक किलो के, तो उसका ओनली फाइव टू टेन परसेंट ही मेंटेन करना होता है, ठीक है। तो मान लेते हैं एक किलो गोल्ड का जो तैंतीस लाख रुपए है उसका आपका ब्रोकर आपको बोलता है कि पाँच परसेंट मार्जिन मेंटेन करना है, तो आपके ट्रेडिंग अकाउंट में कितने होने चाहिए, वन पॉइंट सिक्सटी फाइव लाख रुपए होंगे तो भी आप इसमें ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पूरे तैंतीस लाख मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये जो ब्रोकर ने आपको बोला है कि आपको वन पॉइंट सिक्स फाइव लाख आपके ट्रेडिंग अकाउंट में रखना है, उसको बोला जाता है इनिशियल मार्जिन, ठीक है। Margin required for placing buy sell order. अगर इतना मार्जिन नहीं होगा जो कि आपके ब्रोकर ने आपको बोला है, तो आप इनिशिएट ही नहीं कर पाओगे ट्रेड, आप बाय ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। नाउ आपने सपोज ये मार्जिन मेंटेन कर दिया, आपके अकाउंट में वन पॉइंट सिक्स लैक्स से ज़्यादा रुपए थे और आपने ये जो कॉन्ट्रैक्ट है फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट वो ख़रीद लिया, मतलब आपने एक तरीके से गोल्ड ख़रीदा, ठीक है। Now the concept of mark to market will come into play. For example gold का प्राइस जो है आपने जैसे ही लिया, दूसरे दिन तुरंत गोल्ड का price at the end of the day बढ़ के पचास हज़ार रुपया बढ़ गया, ठीक है। तो तैंतीस लाख पचास हज़ार हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपने गोल्ड खरीदा है, आपको पचास हज़ार का फ़ायदा हो गया, ठीक है। तो ये जो पचास हज़ार है वो at the end of the day आपके ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। तो टोटल आपका बैलेंस कितना हो जाएगा, one point sixty five lakh into point five lakh, तो कितना हो जाएगा टू पॉइंट वन फाइव लाख, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं मार्क टू मार्केट।
जिस तरीके से मार्केट मूव करता है उस तरीके से आपके अकाउंट में बैलेंस ऊपर नीचे होते रहता है, ठीक है। तो जैसे आपको प-, पचास हज़ार का फ़ायदा हुआ आपको कॉन्ट्रैक्ट में, तो पचास हज़ार आपके अकाउंट में क्रेडिट हो गए। नाउ फॉर एग्जांपल दूसरे दिन, अ, गोल्ड का प्राइस जो है वो अगले दिन से एक लाख रुपए कम हो गया, ठीक है। तो एक लाख रुपए कम हो गया मतलब आपको ही लॉस हुआ है वो एक लाख का। गोल्ड का प्राइस, अ, तैंतीस लाख पचास हज़ार से बत्तीस लाख पचास हज़ार आ गया। तो अब वो एक लाख तुम्हारे जो अकाउंट में जो रुपए पड़े हैं ट्रेडिंग अकाउंट में उसमें से डेबिट हो जाएंगे। तो तुम्हारा बैलेंस क्या था अगले दिन टू पॉइंट वन फाइव लाख, उसमें से एक लाख चला जाएगा तो कितना बचेगा वन पॉइंट वन फाइव लाख। तो इस तरीके से तुम मार्जिन मेंटेन करके, अ, ट्रेडिंग कर सकते हो। अब क्वेश्चन ये होता है कि सपोज गोल्ड की प्राइस घटते ही चली गई और ये जो मैंने मार्जिन मेंटेन कर किया था वो कम ही होते गया, तो, तो फिर क्या होगा, एक जो इनिशियल मार्जिन है तुम्हारा जो कि वन पॉइंट सिक्स फाइव लैक्स था, उससे कम होते होते अगर एक सर्टन लेवल से कम हो गया, ये सर्टन लेवल कौन डिसाइड करेगा, तुम्हारा ब्रोकर, ये तुमको बोलेगा। अगर उससे नीचे तुम्हारा बैलेंस, अ, कम हो गया तो तुमको ब्रोकर की तरफ से कॉल आएगा कि भाई तुम्हारा मार्जिन, अ, का जो बैलेंस था वो बहुत कम हो गया है, आप उसको अब फिर से भर दीजिए। और, अ, कहाँ तक भर दीजिए, वापस जो इनिशियल मार्जिन हमने डिसाइड किया था वहाँ तक भर दीजिए। तो सो फॉर एग्जांपल मार्जिन ब्रोकर ने बोला था पचास हज़ार, ठीक है, इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। तो जैसे ही लॉस होते होते आपका पचास हज़ार से नीचे जाता है, ब्रोकर कॉल करता है कि भाई आपके बैंक अकाउंट में से इसमें पैसे डालो और फिर से वो जो वन पॉइंट सिक्स फाइव, अ, लाख वाला इनिशियल मार्जिन था वो फिर से ला दो। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो ब्रोकर अपनी तरफ से ही तुम्हारा ये जो, अ, कॉन्ट्रैक्ट था उसको, उसकी पोजीशन क्लोज कर देगा, ठीक है, और कै-, कैश में सेटलमेंट कर लेगा, ठीक है। तो ये जो, अ, मार्जिन था जिसके नीचे, अ, अगर तुम्हारा पैसा जाता है, बैलेंस जाता है, तो ब्रोकर का कॉल आता है, उसको बोलते हैं मेंटेनेंस मार्जिन, ठीक है। तो मेंटेनेंस मार्जिन से तुम्हारा कैश बैलेंस कम नहीं होना चाहिए। अगर होता है तो तुमको कॉल आएगा, और अगर आप फिर से वो रिफिल नहीं करते हो तो फिर, अ, जो ब्रोकर है वो तुम्हारा पोजीशन क्लोज आउट कर देगा, ठीक है। नाउ एक और चीज़ आपको देखनी होगी, वो है टिक साइज़। टिक साइज़ मतलब कमोडिटीज़ जो ट्रेड हो रही है स्टॉक एक्सचेंज पे, उसमें मिनिमम प्राइस मूवमेंट कितना हो सकता है, उसको बोलते हैं टिक साइज़। और कमोडिटीज़ के अंदर ये टिक साइज़ डिसाइड होती है कोटेशन यानी कि बेस वैल्यू पे, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल गोल्ड के लिए अगर टिक साइज़ डिसाइड करना है तो कैसा होगा, वन रुपीज़ पर टेन ग्राम्स। हम आगे देख चुके हैं कि ये, अ, टेन ग्राम्स क्या है, ये तुम्हारा कोटेशन यानी कि बेस वैल्यू है, ठीक है। तो टिक साइज़ हमेशा किस पे डिसाइड की जाएगी, ये कोटेशन या बेस वैल्यू पे की जाएगी। और ये हमारा जो EUQITY MARKET है उसके अंदर जो टिक साइज़ है वो 0.05 है। इसका मतलब ये है कि अगर शेयर अब अभी ट्रेड हो रहा है 67.15 पे, ठीक है, तो वो ऊपर जाएगा तो मिनिमम कितना जा सकता है ऊपर, 67.20 पे, 67.18 नहीं हो सकता, ठीक है। तो आगे बढ़ेगा तो 0.05 से ही बढ़ेगा और पीछे जाएगा तो भी 0.05 से ही जाएगा। और अगर आपको भी सपोज़ बिडिंग करना है कि सपोज़ अभी शेयर चल रहा है 67.15 पे और आपको वो ख़रीदना है, तो ऑब्वियसली तुरंत ख़रीदना है तो थोड़ा उससे ज़्यादा बिडिंग करना पड़ेगा। तो आप भी बिडिंग कैसे लगा सकते हो, 67.20 ही लगा सकते हो, 67.18 नहीं लगा सकते, क्योंकि टिक साइज़ क्या है 0.05। पर Stock MARKET और कमोडिटी में डिफरेंस क्या है कि Stock MARKET में सबके लिए एक ही टिक साइज़ है, सब शेयर के लिए 0.05 ही है। पर COMMODITY MARKET के अंदर ये commodity wise tick price change हो सकता है। And most importantly the price which you see on commodity exchange is not of trading unit, it is the price of quotation या बेस वैल्यू, ठीक है। तो आप अगर कोई नंबर देखते हो कि गोल्ड का जो प्राइस है वो जा रहा है अराउंड 33,000, तो वो 33,000 जो है वो ये ट्रेडिंग यूनिट का नहीं है। ट्रेडिंग यूनिट कितना था, 1 किलो का था, तो वो 33,000 उसका नहीं है, ये 33,000 है जो 10 ग्राम इसका बेस वैल्यू या कोटेशन जो है ये उसका है, ठीक है। एंड आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो आप प्रॉफिट करोगे उसमें आपको लॉट साइज मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आई है तो अभी एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगी। तो ये मैंने आगे का ही कॉपी किया है कि मान लेते हैं गोल्ड का जो एक यूनिट है जिसको कोटेशन या बेस वैल्यू बोलते हैं वो 10 ग्राम है, ठीक है। और आपको अगर ट्रेडिंग करना है तो कम से कम कितना ख़रीदना पड़ेगा, 1 किलोग्राम। और अगर 1 किलोग्राम ख़रीदना है और 10 ग्राम का एक यूनिट है तो आपको कितना लॉट साइज़ पड़ेगा, 100 यूनिट्स का, ठीक है। और मान लेते हैं कि टिक साइज़ जो है गोल्ड का वो है 1 रुपीज़ पर 10 ग्राम्स, ठीक है। तो स्टॉक एक्सचेंज पे जो तुम प्राइस देखोगे गोल्ड का वो आ, कितनी क्वांटिटी का देखोगे, 10 ग्राम का देखोगे, ना ही 1 केजी का, ठीक है। तो मान लेते हैं तुमने एक ट्रेडिंग यूनिट खरीदा गोल्ड का 13,000 रुपये का। अब फिर से मैं बोल रहा हूँ ये 13,000 रुपये जो है वो एक ट्रेडिंग यूनिट के नहीं है, वो 13,000 जो है वो 10 ग्राम का प्राइस है, ठीक है। तो आपने मान लो 13,000 में ख़रीदा और वो एक ट्रेडिंग यूनिट आपने बेच दिया 13,100 में, ठीक है, ये भी 10 ग्राम का ही प्राइस है। तो आपका प्रॉफिट कितना हुआ, जितने में बेचा माइनस जितने में ख़रीदा, तो 100 रुपये। अब अगर शेयर्स होते तो यहाँ पे बात ख़त्म हो जाती थी, ठीक है। आपने एक शेयर ख़रीदा और बेच दिया, उस पर आपको सौ रुपये प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे एक स्टेप आपको और आगे जाना है। क्यों? क्योंकि ये जो सौ रुपये आपको प्रॉफिट मिला है वो कितने के ऊपर मिला है? दस ग्राम के ऊपर मिला है, क्योंकि ये जो प्राइस था वो दस ग्राम का था, पर आपने दस ग्राम थोड़ी खरीदे हैं, आपने पूरा एक केजी गोल्ड खरीदा है। ट्रेडिंग यूनिट जो है वो एक केजी है। तो आपको ये दस ग्राम के प्रॉफिट को किससे मल्टीप्लाई करना होगा? लॉट साइज से, ठीक है ना। दस ग्राम इंटू लॉट साइज हंड्रेड, तो वो कितना हो जाएगा? वन के जी, ठीक है। तो अब आपका प्रॉफिट एक्चुअली कितना होगा, जो आपको sold price minus bought price में जो हुआ था प्रॉफिट इंटू लॉट साइज। क्यों? ये प्रॉफिट सिर्फ दस ग्राम का है, पर अगर एक किलो आपने जो ख़रीदा है उसका प्रॉफिट निकालना है तो ये दस ग्राम के जो यूनिट है वो उससे मल्टीप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है। तो वो यूनिट कितने हैं? हंड्रेड, तो वो हंड्रेड मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एक्चुअल आपका प्रॉफिट जो मिलेगा वो कितना मिलेगा? दस हज़ार, ठीक है। तो ये डिफरेंस है हमारे जो शेयर्स में हम ट्रेड करते हैं और इसमें। इसमें आपको प्राइस जो लेना है वो किसका लेना है, ये जो बेस वैल्यू कोटेशन है उसका लेना है, ठीक है। पर जब प्रॉफिट निकालते हो तब उसको किससे मल्टीप्लाई करना होता है? लॉट साइज से। क्यों? तुमने ख़रीदा दस ग्राम नहीं है, तुमने ख़रीदा एक किलो का है, तो वो एक किलो के हिसाब से प्रॉफिट निकालोगे ना, ठीक है। तो इस तरीके से तुम प्रॉफिट गिन सकते हो। नाउ अब जैसे कि मैंने बोला कि जो गोल्ड वाला था उसमें आपको एक केजी ही खम खरीदना पड़ेगा और उसके लिए जो मार्जिन है वो भी अराउंड डेढ़ लाख से ऊपर है। तो अगर कोई इतना ज़्यादा अमाउंट अफोर्ड नहीं कर पा रहा है तो उनके लिए, मतलब सारे रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए एक्सचेंज कम लॉट साइज़ वाले भी प्रोडक्ट्स देता है। जैसे कि गोल्ड के अंदर है, एक है गोल्ड मिनी, ठीक है, उसके अंदर कोटेशन तो टेन ग्राम्स ही है, मतलब एक यूनिट दस ग्राम का ही है, पर लॉट साइज़ सौ के बदले दस है, ठीक है। तो इसमें प्राइस कम हो जाता है और उसके लिए जो मार्जिन मेंटेन करना पड़ता है वो भी कम हो जाता है। फिर गोल्ड गिनी के लिए आठ ग्राम है और उसका एक ही लॉट है, ठीक है। गोल्ड पेटल जो है उसके अंदर एक ग्राम का ही एक यूनिट है और आपको एक ही खरीदना है। तो अब ऐसा हो गया है कि अगर आपको गोल्ड में ट्रेडिंग करना है तो आप दो सौ पाँच सौ रुपये से भी ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है।